इसका सेकेंड पार्ट है, देखिए B six eight A C eight two. अब आपको यहाँ पर ए की ऐसी वैल्यू लेनी जिसको प्लस करने पे यहाँ पर आपको क्या आना चाहिए। देखो प्लस है तो आना चाहिए समथिंग ट्वेंटी टू या फिर ट्वेल्व। अगर आप वन डिजिट का नंबर लेंगे, यहाँ पर देखिए एक है तो यहाँ पर सिर्फ वन डिजिट का नंबर आना चाहिए। तो ए की वैल्यू क्या होगी, सोचिए इस नंबर कौन सा होगा जिसको प्लस करने पर आपको यहाँ पर ट्वेल्व मिल जाए। तो ए की वैल्यू हम क्या ले सकते हैं, सिक्स। सिक्स प्लस सिक्स कितना हो गया, ट्वेल्व। तो उसको हम सॉल्व करते हैं। बी की जगह पर मैं कुछ नहीं लिख रही हूँ, यहाँ पर सिक्स, ए की जगह पर क्या लिख रहे हैं हम, सिक्स। चेक कर रहे हैं अभी हम, यहाँ पर हो गया। अब ए की जगह पर यहाँ पर एट था तो आप भी एट लिख दीजिए, और यहाँ पर टू, सिक्स प्लस सिक्स कितना हुआ, ट्वेल्व, ट्वेल्व का वन कैरी, और यहाँ पर बी की जगह पर भी खाली है, ए की जगह पर क्या लिखना है हमें, सिक्स, और सी की जगह पर भी खाली है। अब देखिए ये एट प्लस वन कितना हो गया, नाइन। अब नाइन में से क्या प्लस करें कि हमें यहाँ पर कितना आना चाहिए, या तो सिक्सटीन या तो ट्वेंटी सिक्स। तो देखिए सोचिए नाइन में ऐसा क्या प्लस करें हमें कि हमें यहाँ पर सिक्स मिल जाए। तो नाइन प्लस सेवन कितना होता है, सिक्सटीन। तो अगर हम यहाँ पर सेवन लिख दें तो हमें क्या मिल जाएगा, सिक्सटीन। तो सिक्स का वन कैरी, तो यहाँ कैरी कहाँ जाएगा, यहाँ पर। तो सी की वैल्यू कितनी जाएगी, यहाँ पर कुछ है ही नहीं तो हम लिख देंगे वन। तो हमारा आंसर कितना आएगा, वन सिक्सटी टू। तो ए की वैल्यू हो गई सिक्स और बी की वैल्यू कितनी हो गई, सेवन। तो ये हमारा आंसर है।